नमस्तेकार और आज हम कड़े हैं एक इटलियन हैच बैक के सामने जिसका नाम है फियेट पुंटो इवो 1936 में रॉन चुई थी और ये 11 जिनरेशन का फेसलिफ्ट आप देख रहे हैं पेटल और डीजल दोनों में आती है शुरू होती है फाइव लैक से और टॉप मॉडली कीमत है नाइन लैक रुपीज और ये टॉप मॉडल इमोशन ही आप देख रहे हैं बेस मॉडल को पुंटो पी और या ग्रांडे पुंटो कहते हैं पुंटो पे बेस्ट एवेंचुरा अब आर्थ पुंटो और अर्बन क्रॉस भी आती है इटली ब्राजिल और इंडिया में एसेंबली होती है पुंटो की रैली रेसिंग में काफी फेमस रह चुकी है पुंटो और इसने कई अवाड्स भी जीते हैं और यह है रेंडियर हेड्लैंप्स बहतर विजिबिलिटी के लिए पुंटो को 1999 के कार डिजाइनर ऑफ दे सेंचुरी रह चुके वर्ल्ड फेमस ऑटोमोबिल डिजाइनर जी और जैटो जुजारो ने डिजाइन किया है पुंटो एक इटालियन वर्ड है जिसका मतलब होता है पुंटो की 12 जनरेशन फिएट आर्गो भी 2017 में लाँच हो चुकी है लेट्स सी वो इंडिया कब आएगी ओरिजिनली पुंटो की फिर्स जनरेशन का नाम फिएट 500 टॉपॉलीनो है जो 1936 में लाँच होई थी पुंटो तो वैसे 1993 में लाँच होई थी और ये 5 जनरेशन आप देख रहे है 4 मिटर लेंथ है 1.5 मिटर हाइट है 1200 केजी कर्बवेट है ग्रे कलर आप देख रहे है रेड, वाइट, ब्लेक और ब्राउन का भी ऑप्शन है तीन साल की वारंटी है और ये हैं 15 इंच के डायमंड कट अलॉई वील्स 14 इंच के स्टील वील्स का भी ऑप्शन है आगे डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे 900 cc twin air, 1600 cc e-torque, 1800 cc ecotec, 1900 cc multi jet engine और 5-speed automatic transmission variants भी आते हैं बट वो इंडिया में अवलेबल नहीं है जर्नल मोटर्स और Fiat के joint venture में बने small common components and systems platform पर बनी है पुन्टो जिस पे Jeep Compass, Fiat Linea और Opel Core सा भी बने है Safety के अंदर 2 airbags, ABS, EBD, Auto Door Lock, Center Locking, Fire Prevention System, Immobilizer और 3-point seatbelts, Pre-Tensioner और Force Load Limiters के साथ मिलेगी और यह 90 HP Power Tech की बैजिंग आई यह पीछे का boot खोल कर देखते है Rear Viper है और यहां आपको मिलती है 280 Liter की boot space यह tool kit है तो इसको ठाएंगे तो यहांपर spare wheel मिलेगा आई यह पीछे का passenger side door खोल कर देखते है यहांपर door पे black और beege finish मिलेगी नीचे थोड़ी पाँ space दी गई है speakers है power window के controls और यह है dual tone fabric upholstery black और beege में और seat के पीछे pockets दी गई है sunroof नहीं आती है दो headrest में लेंगे और यह है fabric upholstery की finish और पीछे के AC vent मिलेगा और ऐसे दिखता है front का dashboard dual tone dashboard है ambient lighting भी है dashboard पे leather app steering wheel और gear knob मिलेगा आई यह front का driver side door खोल कर देखते हैं यहाँ पर नीचे भी थोड़ी पाँ space दी गई है speaker है और यह power window की controls है थोड़ी पाँ space और ऐसे दिखते हैं आगे की seats काफी attractive डिजाइन है seats का fabric finish है और यह boot और fuel lid खोलने के लिए यह pedals है यहाँ पर थोड़ी पाँ space दी गई है light के controls है यह AC vent और यह है hydraulic power or tilt steering और यह manual handbrake 12V का charging port और यह 5-speed manual transmission leather wrapped car on कर लेते हैं और यह है fully automatic climate control AC यहाँ पर थोड़ी पाँ space है और यह है 5-inch का smart tech AV and touchscreen infotainment support करेगा Bluetooth, satellite navigation, USB, AUX और SD card तो यह radio, FM दो AC vents है उपर थोड़ी बाँ space दी गई है और यह glow box मिलेगा light के साथ और यह passenger side vanity mirror मिलेगा दो reading lights दी गई है यहाँ पर driver side vanity mirror नहीं मिलेगा और यह leather wrap three spoke steering wheel यह volume के controls है यह phone के controls है यह wiper के controls आगे पीछे यह light के controls और यह instrument cluster दिखाएगा digital clock odometer, trip meter, range mileage, outside temperature service reminder, average speed और tachometer और यहाँ से बढ़ेंगे डीजल आईए फ्रंट का bonnet खोलते हैं और देखते हैं inline 4 cylinder 1300cc multi jet DOHC diesel engine 93 PS power है 209 Nm torque है 20 का average मिलेगा 45 L के fuel tank से petrol में 1200 CC SOHC fire engine आएगा जिसकी होगी 68 PS power 96 Nm torque और उसका होगा 15 काईवरेज और यह diesel engine आपको देगा 20 काईवरेज multi jet 2005 का international engine of the year रह चुका है Suzuki इसको DDIS Tata इसको quadra jet नाम से यूज़ करती है Swift, Etiga, S-Cross और Tata Zest में भी यूज़ होता है यह engine multi jet 1300cc engine है यह आईए engine sound सुनते है तो कैसी लगी आपको Fiat.2 Evo हमें comments में बताइए Thank you आईए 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 आईए